हेलो Bhaiya ji की स्पेशल UP GK की क्लासेस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप यूपी के जितने भी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे वहाँ पर UP GK के एग्जाम भी पूछे जाएंगे। ये हमारी सीरीज़ uttar pradesh gk की स्पेशल सीरीज़ चल रही है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। चलिए आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के मोहम्मद इलियास का संबंध किस खेल से है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं एथलीट, वॉलीबॉल, बैडमिंटन या निशानेबाज। तो इसका यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश के मोहम्मद इलियास का संबंध किस खेल से है? तो किस खेल से होगा? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वॉलीबॉल। ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं? उत्तर प्रदेश के सिकंदरा, यहाँ पर दिया है उत्तर प्रदेश के सिकंदरा में स्थित अकबर का मकबरा किसके द्वारा बनवाया गया था? तो सिकंदरा में अकबर का मकबरा जो स्थित है वो किसके द्वारा बनाया गया था? तो ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं शाहजहां के द्वारा, जहांगीर के द्वारा या अकबर के द्वारा या नूरजहां के द्वारा। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जहांगीर के द्वारा। उत्तर प्रदेश के सिकंदरा में स्थित अकबर का मकबरा जहांगीर के द्वारा बनवाया गया था। ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे कवर कराए जा रहे हैं ये UP GK के क्वेश्चन यहाँ पर कवर कराए जा रहे हैं और एग्जाम के अंदर प्रीवियस ईयर जो एग्जाम हुए वहाँ पर ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हुए हैं। तो चैनल को अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर ज़रूर कर दें वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पर, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला पूछा गया है यहाँ पर। सबसे छोटा जिला कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? अलीगढ़, संत रविदास नगर, बलिया या वाराणसी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर संत रविदास नगर भदोही। याद रखना आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संत रविदास नगर भदोही उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला है। ये एग्जाम के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? उत्तर प्रदेश की स्थापना कब हुई थी? तो क्वेश्चन क्या पूछा गया है? उत्तर प्रदेश की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन दिया गया यहाँ पर 1 मई 1937 को, 1 अप्रैल 1937 को, या 1 अप्रैल 1938 को हुई थी, या 1 अप्रैल 1947 को हुई थी। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश की स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1937 को उत्तर प्रदेश की स्थापना हुई थी। ये आपको याद रखना है, 1 अप्रैल 1937। ये क्वेश्चन डेफिनेटली एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा क्योंकि उत्तर प्रदेश की स्थापना की बात आई है यहाँ पर, और ये एग्जाम में पीछे प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे भी गए क्वेश्चन है यहाँ पर ये। तो 1 अप्रैल 1937 में उत्तर प्रदेश की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम आगे।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कितना अच्छा पूछा गया है। मान्यवर काशीराम अंतर्राष्ट्रीय खेल पुरस्कार के अंतर्गत ओलंपिक खेलों में टीम प्रतिस्पर्धाओं में स्वर्ण पदक जीतने पर कितने पुरस, कितने रुपये पुरस्कार स्वरूप दिए जाते हैं? जो कि काशीराम अंतर्राष्ट्रीय खेल पुरस्कार होते हैं, उसमें जो प्रतिस्पर्धा जीतते हैं स्वर्ण पदक, जो गोल्ड मेडल लेके आता है, उसे कितनी राशि पुरस्कार स्वरूप दी जाती है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो यहाँ पर 10 लाख, 12 लाख, 15 लाख या 13 लाख ऑप्शन में ये एग्जाम के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, तो 15 लाख यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। काशीराम अंतर्राष्ट्रीय खेल पुरस्कार के अंतर्गत जो व्यक्ति स्वर्ण पदक जीतता है, गोल्ड मेडल जीतता है, तो उसे पुरस्कार स्वरूप 15 लाख रुपए इनाम के तौर पर दिए जाते हैं। ये आपको याद रखना है। Most Important क्वेश्चन, कंफ्यूज नहीं होना है। 15 लाख वहाँ पर 25 भी लिखा होगा, आप यहाँ पर कंफ्यूज हो जाओगे। तो 15 लाख रुपए पुरस्कार स्वरूप दिए जाते हैं, याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर देखिए कितना लप्पू सा क्वेश्चन पूछा गया है। उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित इमारतों में से कौन सी फतेहपुर सीकरी में स्थित है? तो फतेहपुर सीकरी में निम्नलिखित में से कौन सी इमारत स्थित है? तो यहाँ पर ऑप्शन क्या दिया गया है? पंचमहल, जहांगीर का महल, मरियम का महल या बीरबल का महल। तो यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा इसका, जहांगीर का महल कहाँ पर स्थित है? ये फतेहपुर सीकरी में स्थित, ओ सॉरी नहीं है पूछा गया है। तो ये कहाँ, हाँ, उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित इमारतों में से फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है। तो जहांगीर का महल उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम आगे की ओर। वीडियो को शेयर कर दें अपने फ्रेंड्स के पास। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, ये पूछा गया है कि नहीं है। पंचमहल भी है फतेहपुर सीकरी में, मरियम का महल भी है और बीरबल का महल भी फतेहपुर सीकरी में स्थित है। कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। जहांगीर का महल फतेहपुर सीकरी में ये स्थित नहीं है और जहांगीर का महल कहाँ पर स्थित है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? अकबर ने किस विजय के उपलक्ष्य में फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजे का निर्माण कराया था? तो अकबर ने किस विजय के उपलक्ष्य में फतेहपुर सीकरी के दर, बुलंद दरवाजे का निर्माण कराया था? महा महाराष्ट्र विजय के उपलक्ष्य में या बंगाल विजय के उपलक्ष्य में या गुजरात विजय के उपलक्ष्य में या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? बोले तो गुजरात विजय के उपलक्ष्य में अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजे का निर्माण कराया था। याद रखना है आपको, गुजरात विजय के उपलक्ष्य में अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजे का निर्माण कराया था। एग्जाम ऐसे भी पूछ सकते हैं कि बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने कराया था, तो अकबर ने कराया था, याद रखना है। और ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं बुलंद दरवाजा कहाँ पर स्थित है, तो ये फतेहपुर सीकरी में स्थित है। एग्जाम के अंदर सीधे सीधा क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं मामू।
चलिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे, उत्तर प्रदेश राज्य के किस मैदानी जनपद में सर्वाधिक कम वर्षा होती है? यहाँ पर क्या क्वेश्चन पूछा गया है, उत्तर प्रदेश के राज्य के किस मैदानी क्षेत्र, जो मैदानी जनपद है, में सर्वाधिक कम वर्षा होती है, जो सबसे कम वर्षा होती है कहाँ पर होती है? ऑप्शन दिया गया है इलाहाबाद, देवरिया, मथुरा या बलिया। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे कम वर्षा किस मैदानी जनपद में होती है? तो इसका इसका आंसर आप सबको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मथुरा। मथुरा में सबसे कम वर्षा होती है और मथुरा कहाँ पर है? ये उत्तर प्रदेश में है। याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और मथुरा और किस लिए प्रसिद्ध है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं हम। यूपी के किस शहर ने चार लाख दिए जलाए? यूपी के किस शहर ने चार लाख दिए जलाने का वर्ल्ड गिनीज रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? वाराणसी नहीं होगा, मथुरा नहीं होगा, प्रयागराज नहीं होगा। तो सीधा सीधा इसका आंसर क्या होगा? रामनगरी अयोध्या में चार लाख दिए जलाने का वर्ल्ड गिनीज रिकॉर्ड बनाया गया है। ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अयोध्या कहाँ पर है? यूपी में। आप सबको पता है UP GK की बात चल रही है तो UP GK special चल रही है ये भैया जी की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम आगे। किस शहर को विधवाओं का शहर कहा जाता है? याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन पूछा है? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। किस शहर को विधवाओं का शहर भी कहा जाता है? तो विधवाओं का शहर किसको कहा जाता है? लखनऊ, वृंदावन, मथुरा, गोरखपुर। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वृंदावन को विधवाओं का शहर भी कहा जाता है। याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर पूछा गया है और रिपीटेड क्वेश्चन यहाँ पर मैं कवर करा रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम आगे की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सम्राट अकबर की तुर्की रानी रुकैया बेगम, सम्राट अकबर की तुर्की रानी रुकैया बेगम का शीश महल प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? आगरा में स्थित है या फतेहपुर में, फतेहाबाद में स्थित है या फिरोजाबाद में स्थित है या फतेहपुर सीकरी में स्थित है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा फतेहपुर सीकरी में। सम्राट अकबर की तुर्की जो रानी थी रुकैया बेगम का शीश महल कहाँ पर स्थित है? फतेहपुर सीकरी में स्थित है। सीधा सीधा क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। ये उत्तर प्रदेश पुलिस के अभी नोटिफिकेशन आया है, लेकिन अभी एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन नहीं हुए हैं। एप्लीकेशन फॉर्म भी ऑनलाइन किए जाएंगे और ये एग्जाम के UP constable के एग्जाम में सीधा सीधा क्वेश्चन ये पूछे जाएंगे। उत्तर प्रदेश के जितने भी एग्जाम होते हैं, यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू एग्जाम होता है, vdo का होता है और पटवारी के एग्जाम होते हैं, तो ये क्वेश्चन सीधे सीधे क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं और ये पूछे भी गए हैं। जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ पर कवर करा रहा हूँ ये सभी प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए।
झांसी जिले में स्थित बरावा सागर का किला कब और किसने बनवाया था? तो झांसी जिले के अंदर जो बरावा सागर का किला स्थित है वो कब और किसके द्वारा बनवाया गया था? तो यहाँ पर ऑप्शन ए दिया गया है सत्रह में ओरछा नरेश उद्दत सिंह के द्वारा, या 1408 में मोहम्मद तुगलक द्वारा, या 1370 में इल्तुतमिश के द्वारा, या ऑप्शन डी 1808 में राजा वीर सिंह के द्वारा। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सत्रह में ओरछा नरेश उद्दत सिंह के द्वारा झांसी जिले में स्थित बारवा सागर का किला बनवाया गया था। ये आपको याद रखना है, यहाँ पर सन भी दिया गया है, सत्रह सौ पिचासी में बनवाया गया था किसके द्वारा? ओरछा नरेश के द्वारा बनाया गया था। कहाँ पर? झांसी जिले में स्थित बरवा सागर का किला बनवाया गया था। ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। ये जितनी भी वीडियोज़ यहाँ पर कवर कराई जा रही है ये प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं और उत्तर प्रदेश का जो पुलिस का बावन हज़ार वैकेंसीज के एग्ज़ाम में भी यहाँ से क्वेश्चन आने की बहुत बहुत संभावनाएँ हैं। प्रीवियस एग्ज़ाम से जो भी क्वेश्चन लिए जाते हैं वो बार बार रिपीट होते हैं क्वेश्चन। तो आपको सभी क्वेश्चन के नोट्स बना लेने हैं और जितनी भी हमारी वीडियोज़ यहाँ पर अपलोड की जा रही हैं, हमारी वीडियोज़ ट्यूसडे में सुबह के चार बजे, वेडनेसडे में सुबह चार बजे और सैटरडे में सुबह चार बजे पब्लिश होती है। तो आप सभी लोग, मैं जितनी भी वीडियोस कवर करा रहा हूँ, जितने भी क्वेश्चंस कवर करा रहा हूँ, वो सभी क्वेश्चन वन बाई वन अपने बुक, अपनी कॉपी में नोट करते रहें, जो कि लास्ट एक जब एग्ज़ाम आपका नज़दीक होगा एक महीना पहले, उसका रिवीजन करने के लिए आपके काम आएगा। अगर आप सिंपल वीडियो देखते रहेंगे तो उसका कोई बेनिफिट नहीं होगा। सभी क्वेश्चन के नोट नोट्स बनाते रहें और भैया जी के चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और अपने सभी फ्रेंड्स के पास वीडियो को शेयर ज़रूर करें, जिससे कि आपके फ्रेंड्स को भी इसका बेनिफिट मिल सके। So thanks for watching and keep learning. पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें और अपने माँ बाप का सपना आपको पूरा करना है, इसके लिए कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। लगातार पढ़ते रहें, एक भी दिन छुट्टी ना करें। So thanks for watching.